होली पर केवल ग्रहण ही नहीं बल्कि राहु सूर्य भी बरसाएँगे कहर, यह राशि रहे बचकर। वर्ष 2024 की होली यादगार रहने के साथ साथ इस बार थोड़ी खतरनाक भी साबित होने वाली है। दरअसल ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि होली पर ही साल का पहला चंद्र ग्रहण लगने वाला है। सिर्फ इतना ही नहीं, इस दिन पर राहु सूर्य की दोहरी मार भी होगी। दरअसल मीन राशि में सूर्य और राहु की युति ग्रहण योग बना रही है। तो चलिए अपने इस खास वीडियो के माध्यम से समय से पहले ही जान लेते हैं होली पर लगने वाले ग्रहण और राहु सूर्य की युति का किन राशि के जातकों पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ने की संभावना है और त्योहार का रंग फीका न पड़े इसके लिए आप क्या कुछ उपाय कर सकते हैं, इसकी जानकारी भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रदान करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं होली के दिन लगने वाले ग्रहण के समय की। होली पर ग्रहण। फाल्गुन पूर्णिमा की रात में होलिका दहन किया जाता है और अगले दिन रंग वाली होली खेली जाती है। ऐसे में इस साल 24 मार्च को होलिका दहन किया जाएगा और 25 मार्च को रंग गुलाल की होली खेली जाएगी। 25 मार्च को ही साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लगेगा। बात करें समय की तो इस ग्रहण का समय होगा। साल का पहला चंद्र ग्रहण क्या रहेगा समय? उपछाया चंद्र ग्रहण 2024। तिथि फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष पूर्णिमा। दिन तथा दिनांक सोमवार 25 मार्च 2024। चंद्र ग्रहण प्रारंभ समय प्रातः दस बज के तेईस मिनट बजे से। चंद्र ग्रहण समाप्त समय दोपहर बाद दोपहर के तीन बज के दो मिनट बजे तक। दृश्यता का क्षेत्र Ireland, England, Spain, Portugal, Italy, Germany, France, Holland, Belgium, दक्षिण नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका, जापान, रूस का पूर्वी भाग, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया को छोड़कर शेष ऑस्ट्रेलिया और अधिकांश अफ्रीका भारत में दृश्यमान नहीं। होली पर कई अहम ग्रहों के गोचर का भी पड़ेगा प्रभाव। इस साल 25 मार्च को होली है और इसे ठीक एक सप्ताह पहले 18 मार्च को शनि ग्रह का उदय होने वाला है, जो सभी राशियों पर प्रभाव डालेगा। इसके बाद मार्च में ही होली से पहले सूर्य का भी गोचर होगा, जब वह मीन राशि में प्रवेश कर जाएँगे। यहाँ राहु पहले से ही मौजूद है। ऐसे में यहाँ अर्थात मीन राशि में सूर्य और राहु की युति होगी। जब राहु सूर्य या फिर चंद्रमा के साथ युति करता है तो इससे ग्रहण योग का निर्माण होता है, जिसे ज्योतिष में एक अशुभ योग माना गया है। 25 मार्च को होली के साथ साथ चंद्र ग्रहण भी है और इसी दौरान मीन राशि में ग्रहण योग भी बनेगा, जो विशेष रूप से कुछ राशि के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। कौन सी है ये राशि, आगे जान लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों को रहना होगा सावधान। साल की पहली होली पर ग्रहण और इसी दौरान मीन राशि में होने वाला ये ग्रहण योग विशेष रूप से कुंभ राशि के जातकों के लिए नकारात्मक संकेत दे रहा है। इस दौरान कुंभ राशि के जातकों की मुश्किलें बढ़ने की संभावना है।
आपके जीवन में तमाम तरह की परेशानियाँ इस अवधि में खड़ी हो सकती हैं। इस राशि के नौकरी पेशा जातकों को और व्यवसाय से संबंधित लोगों को अपने जीवन में रुकावटें और परेशानियाँ झेलने को मिलेगी। इसके अलावा आर्थिक पक्ष के मोर्चे पर भी आपको नुकसान उठाने पड़ सकते हैं। इस अवधि में आपकी प्रबल रूप से धन हानि होने की आशंका है। आपके खर्च भी बड़े रहेंगे और बनते बनते काम भी रुकने के असर हैं। इस अवधि में अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें क्योंकि इस दौरान आपकी सेहत भी नाजुक नजर आ रही है। इस राशि के छात्र जातकों की पढ़ाई पर भी ग्रहण की स्थिति नकारात्मक प्रभाव डाल सकती है। परिवार में तमाम तरह की परेशानियाँ और कलह क्लेश होने की आशंका है। अगर आप कोई महत्वपूर्ण फैसला लेने जाएँगे तो इसमें आपको संशय की स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। छोटे से छोटे काम में भी आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। शत्रु इस दौरान आपके लिए हावी हो सकते हैं, ऐसे में आपकी छोटी सी भी लापरवाही आपके लिए इस दौरान बेहद ही खतरनाक साबित हो होने वाली है। इन सभी मोर्चों पर आपको सावधान और सजग रहने की आवश्यकता पड़ेगी। सलाह दी जाती है कि किसी से भी कठोर वाणी में बातचीत ना करें, ना ही किसी को गलत बोलें, अन्यथा आपको जीवन में तमाम तरह की चुनौतियाँ उठानी पड़ सकती है। चंद्र ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचाएँगे ये उपाय। चंद्र ग्रहण के दौरान गुरु मंत्र का जाप करें। इस दौरान महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी विशेष रूप से फलदायी साबित होता है। ग्रहण के दौरान अपने मुँह में तुलसी की पत्ती रख लें। ग्रहण समाप्त होने के बाद अपने घर का शुद्धिकरण अवश्य करें। ग्रहण के बाद चंद्रमा से संबंधित वस्तुओं का दान अवश्य करें। चंद्र ग्रहण के दौरान इंसान को सफेद चीजों का दान करना चाहिए। दरअसल चंद्र ग्रहण के दौरान चावल और दूध का दान काफी ज्यादा शुभ माना गया है। आप चावल और दूध के साथ दही, सफेद कपड़ा और मिठाई का दान कर सकते हैं। दान के साथ ही चंद्र ग्रहण के दौरान भगवान का स्मरण करते रहना चाहिए, जिससे नकारात्मकता दूर रहे।